हेलो एवरीवन, जय हिंद, नमस्कार, welcome you all to mission competition. आप सभी का स्वागत है मिशन कंपटीशन में। सबसे पहले आप सभी को राधे राधे, जय श्री राम। सो दोस्तों देखिए, Patna High Court का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिस आया हुआ है, जिसके संबंध में मैंने आपको प्रीवियसली अपने वीडियोस में बताया हुआ है। ये इंपॉर्टेंट नोटिस जो है असिस्टेंट एग्जाम्स के संबंधित है एंड I hope आप सबको मैंने प्रीवियसली जो बताया था इस वैकेंसी के बारे में, आप सबने वो वीडियो ज़रूर देखा होगा। वैकेंसी क्या है, माफ़ करिएगा, नोटिस क्या है, चलिए एक बार उसको हम लोग देख लेते हैं। तो जब आप ये ऑफिशियल वेबसाइट है Patna High Court का, जब यहाँ पे आप आइएगा और यहाँ साइड वाला बार को जब स्क्रॉल करिएगा, नीचे जब जाइएगा, यहाँ पे रिक्रूटमेंट टैब होगा, इस पर क्लिक करिएगा। यहाँ नीचे जाने के बाद देखिए कल दस तारीख के डेट में काफ़ी नोटिस आए हुए हैं। तो यहाँ पे असिस्टेंट एग्जामिनेशन रिक्रूटमेंट का यहाँ न्यू नोटिस है, इसको व्यू करते हैं और ये ऑलरेडी हमारा डाउनलोड है, ठीक है, तो इसको हम डाउनलोड नहीं करेंगे। और यहाँ पे हमारा आ जाता है ये नोटिस, ठीक है। देखिएगा नोटिस क्या है, चलिए इस नोटिस को हम लोग देख लेते हैं। तो नोटिस है देखिएगा, असिस्टेंट रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन 2023, ठीक है। देखिए 10 अप्रैल को ये नोटिस पब्लिश हुआ है। सारे कैंडिडेट्स को यहाँ पे जिन्होंने भी असिस्टेंट रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन 2023 में अ, सम्मि-, मतलब, अ, सम्मिलित हुए थे, उन सबको ये नोटिस दिया जा रहा है, ठीक है। क्या तो यहाँ पे देखिए स्कोर कार्ड जो है जारी कर दिया गया है प्रिलिमिनरी टेस्ट का, ठीक है। साथ ही जो कि 30 अप्रैल को हुआ था, साथ ही रिटन टेस्ट 13 अगस्त को हुआ था, और जो कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट जो है ये आपका 17 और 18 को ये हेल्ड किया गया था, 17 और 18 जनवरी को। साथ ही साथ इंटरव्यू जो है 5 से 18 फरवरी को इंटरव्यू भी ले लिया गया था, ठीक है। तो इसी के संबंध में have been made available to the website of the court, the candidate may view their score card clicking on the link given below, ठीक है। अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे जो है नोटिस दे, लिंक दे दिया गया है उस स्कोर कार्ड को देखने का, तो उस माध्यम से आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है, अगर आप चाहें कि हम मतलब अपना आरटीआई लगा के अपना स्कोर वगैरह कितना है नहीं है, अगर हम ये जांच लें, वो आप नहीं कर सकते हैं। The candidate must take notice that the link shall remain active, 31 मई तक ये लिंक एक्टिव रहेगा, तब तक आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे देखिएगा, beside in light of clause 12 of the above referred advertisement, no application under RTI seeking information relating to score and cut off marks of assistant recruitment examination 2023 shall be entertained, है ना। यानी कि आप आरटीआई वगैरह लगा के इसमें आप अपना मार्क्स वगैरह नहीं देख सकते हैं, तो आपको अभी इसीलिए लिंक दे दिया गया है, आप अपना स्कोर कार्ड चेक कर सकते हैं। इसीलिए आयोग जो है उन्होंने लिंक आपको दे दिया है। इतनी बातें क्लियर हैं? तो चलिए एक बार यहाँ आपको दिखाते हैं।
कि कैसे कैसे सब कुछ वहाँ रहेगा। अब यहाँ पे जब आप नीचे स्क्रॉल करके आइएगा, नीचे स्क्रॉल करके जब आप आइएगा तो यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे ये वाला पोर्शन आप देखिए, यहाँ बोल रहा है ना link for score card assistant recruitment examination, ठीक है, इस पर हम लोग करते हैं क्लिक। जब इस पर क्लिक करिएगा आप देखिएगा यहाँ एक न्यू टैब खुल गया। अब यहाँ पे दो टैब है, एक है unique user ID registration number और पासवर्ड का है। अब मान लीजिए चूँकि काफ़ी टाइम हो गया, 2023 में फॉर्म फिल हुआ था और आपको नहीं मालूम है, आपको नहीं याद है कि आपका क्या आईडी है, क्या पासवर्ड है, इस सिचुएशन में आप एक काम करिएगा, आप फॉरगॉट रजिस्ट्रेशन आईडी पासवर्ड कर दीजिएगा। जैसे फॉरगॉट आप करिएगा, फॉरगॉट करने के बाद देखिएगा आपको केवल दो ऑप्शन दिखाई देगा, एक अपना मोबाइल नंबर और साथ ही साथ डेट ऑफ बर्थ। तो आपको ऑब्वियस बात है मोबाइल नंबर तो आपको याद होगा ही अपने क्या मोबाइल नंबर दिया है, जो भी है आप वो मोबाइल नंबर यहाँ पे जो है डाल दीजिएगा, साथ ही साथ अपना डेट ऑफ बर्थ डालिएगा और यहाँ पे सबमिट वाला जो बटन है इस पर क्लिक करिएगा। इतना करने के बाद आपको आपका स्कोर कार्ड दिख जाएगा। अब इस स्कोर कार्ड में आप अपने प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सारे, अगर आप लोग केवल प्रीलिम्स में ही बाहर हो गए हैं तो आप लोग अपना प्रीलिम्स का देख सकते हैं। अगर आप लोग प्रीलिम्स के बाद मेंस तक सम्मिलित हुए आप लोग मेंस देख सकते हैं। और जिनका पूरा मेरिट बना है वो पूरा मेरिट का अपना देख सकते हैं कि आपका पूरा मेरिट का कितना मार्कशीट बना है। बाकी बात कर ले अगर असिस्टेंट एग्जामिनेशन की, देखिए असिस्टेंट एग्जाम, असिस्टेंट का जो अब न्यू वैकेंसी है ये साल के आखिर तक आने का चांसेस है। अभी आपके हाथ में कौन सा एग्ज़ाम है Patna High Court के संबंध में, तो क्लर्क का एग्जामिनेशन है जिसका पूरा पूरा चांस है अभी इलेक्शन के बाद उसको हेल्ड कर लिया जाएगा, ठीक है। तो डेफिनेटली इस पर आप लोग ध्यान रखिए और तैयारी में पुरजोर लगे रहिए। Till then take care, bye bye, God bless you all.